हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारूं की कैसे आप अपने Moto G13 Android मॉइल फोन में आप जो है फिंगर प्रिंट लॉक को रिमूव कैसे कर सकते हैं अपने मॉइल फोन से ठीक है अब आपको security के इस page में नीचे आना है यहाँ पर आपको option मिलेगा है fingerprint का fingerprint पर आपको इसे select करना है अब आपने जो भी screen lock लगा रखा है आपने फोन पर उसे आपको यहाँ पर enter कर देना है इसके बार right click करना है तो आपका next page यह fingerprint का page open हो जाएगा ठीक है यहाँ पर आपको यह जो सबसे उपर लिखा हुआ दिखाई दे रहे है ना fingerprint 1 fingerprint 1 के ठीक सामने आपको यह जो delete का option दे रहे है delete के option पर आपको इसे tap करना है तो आपका इस तरीकी से page open होगा remove all fingerprints इसमें आपको नीचे की साड़ यह yes का option tap कर देना है yes remove ठीक है तो आपका जो finger 1 यहाँ पर लिखा हुआ था ना वो इस तरीकी से आपका यहाँ से delete हो जाएगा यानि कि remove हो जाएगा आपका fingerprint lock ठीक है तो इस तरीकी से आप यह fingerprint lock remove कर सकते हैं अब यह setting कैसे काम करेगी मैं आपको बताता हूँ जब भी आप अपने mobile phone की screen को lock करेंगे न अगर आप अपने fingerprint sensor पर अगर अपने उंगली को touch करेंगे न तो आपका phone unlock नहीं होगा ठीक है यह setting जो ना इस तरीके से काम करेगी fingerprint lock remove होने के बाद आपको अपने mobile phone का screen lock use करना पड़ेगा fingerprint से आपका mobile phone unlock नहीं होगा ठीक है अब मैं आपको fingerprint setting को डोंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूँ आपके phone में इसके लिए आपको phone का setting page open करना है setting page में आपको सबसे ओपर यह search setting का option select करना है और यहाँ पर आपको search bar में type करना है fingerprint fingerprint आप यहाँ पर type कीजिए इस तरीके से तो आपको जो है नीचे की side options हो जाएगा fingerprint का security साथ में लिखा होगा यह वाला option आपको select करना है इससे क्या होगा आपका mobile phone आपको directly setting page में लेकर आ जाएगा और इस setting को highlight करेगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया है इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में